नमस्कार दोस्तों, आज 30 जनवरी 2024 बसपा सुप्रीमो Mayawati और भीम आर्मी चीफ Chandrashekhar Azad से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। तमाम छोटी बड़ी खबरों को विस्तार से जानेंगे। इससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप सच्चे अम्बेडकरवादी हैं तो कमेंट बॉक्स में जय भीम लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। इस वीडियो करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल पर नए हैं तो बहुजन समाज के इस चैनल को ज़रूर सब सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सबसे पहली बड़ी खबर की अगर हम बात करें तो 6 फरवरी को दिल्ली में होगा बड़ा आंदोलन। 6 फरवरी फरवरी को प्रोफेसर रितु के समर्थन में देश भर से बहुजन समाज के लोग दिल्ली में करने आएंगे बड़ा आंदोलन। जी हाँ मित्रों, आप सभी को पता होगा दिल्ली विश्वविद्यालय की प्रोफेसर डॉक्टर रितु सिंह लगभग कई महीनों से आंदोलन पर बैठी हुई हैं, लेकिन उनको न्याय नहीं मिल रहा है। हाल ही में Chandrashekhar Azad ने भी दिल्ली विश्वविद्यालय पहुंचकर उनको समर्थन किया था, लेकिन अब आपको बता दें कि सड़कों पर भारी जनसैलाब उमड़ेगा और 6 फरवरी को Chandrashekhar Azad से लेकर तमाम देश भर के दलित नेता, बहुजन नेता और देश भर से जनता वहां पर मौजूद होगी। 6 फरवरी को यह भोपाल जैसा ही आंदोलन होने वाला है। इसके अलावा अगली बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है उत्तर प्रदेश के संभल में, जहां पर जय भीम बोलने पर दलित छात्र के साथ मारपीट की गई। दरअसल आपको बता दें कि पूरा मामला है उत्तर प्रदेश के संभल जिले का, जहां पर आपको अगर बताने की कोशिश करें तो पुलिस के अनुसार सरदार सिंह इंटर इंटर कॉलेज की बारहवीं की कक्षा के पीड़ित छात्र विकास गौतम ने आरोप लगाया कि उसने शुक्रवार को गणतंत्र दिवस के अवसर पर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर पर भाषण दिया और भाषण के समापन में जय भीम जय भारत कहा, जिसके बाद स्कूल के ही छात्र अजय कुमार ने उसे धमकी दी और उसके साथ फिर बाद में मारपीट की। हालांकि आपको बता दें कि दो छात्रों पर, जिस छात्रों ने उनको उस लड़के को पीटा था, उसके उनके ऊपर आपको बता दें कि एफआईआर दर्ज कर दी है और पुलिस मामले की जानबूझ के लिए आपको बता दें कि जुटी हुई है, उन छात्रों के ऊपर सख्त कार्रवाई करेगी। तो आप समझ सकते हैं कि आज भी इस देश में कुछ जाति से कुंठित लोग, कुछ आपको बता दें कि छात्र जय भीम का आपको बता दें कि बात सुनकर या नारा सुनकर ही छात्रों के साथ मारपीट करते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा निंदनीय है। इसके अलावा अगली बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जिस तरीके से 26 जनवरी का ही वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें सावित्रीबाई फुले और सरस्वती माता की तस्वीर लगाने को लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद हुआ था। दलित टीचर का कहना था कि छात्रों की जो देवी हैं वो माता सावित्रीबाई फुले हैं। इसको लेकर कल भीम आर्मी ने जो राजस्थान बारह का मामला था उसमें दलित महिला शिक्षिका को समर्थन करने के लिए वारा पहुंची और आपको बता दें कि रैली निकाली। रैली निकालने के बाद प्रशासन से सावित्रीबाई फुले की प्रतिमा को लेकर उन्होंने बात की और दलित शिक्षिका का समर्थन किया कि किस तरीके से आज भी जातिवादी लोग माता सावित्री माता।